Welcome to StudyIQ. इस साल जो G7 यानी ग्रुप ऑफ सेवन है, उसकी जो मीटिंग है, एनुअल मीटिंग जो है, वो यूनाइटेड किंगडम में की जा रही है और वहां पे भारत को भी इनवाइट किया गया है एज ए स्पेशल गेस्ट। लेकिन जापान ने इस भारत के साथ ग्रुप ऑफ सेवन की जो एंगेजमेंट है इस पर थोड़ा सा रेजिस्टेंस दिखाया है और थोड़ी सी नाखुशी भी जाहिर की है। G7 है कौन, ग्रुप ऑफ सेवन करता क्या है, उसमें भारत के इस इनविटेशन की वजह से जापान नाखुश क्यों है और इसके इंटरनेशनल रेमिफिकेशंस क्या हो सकते हैं, आइए एक बार डिस्कस कर लेते हैं। इंटरनेशनल रिलेशंस की one of the most interesting news जो कि साल के पहले महीने में आई है, चलिए बात करते हैं। अगर आपको इन क्लासेस का पीडीएफ चाहिए तो प्लीज मुझे मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर जरूर ज्वाइन कीजिएगा। देर आर सेवरल जो कि मेरे नाम से और भी हैं, परंतु आप उनको अवॉइड कीजिएगा। एड्रेस को ध्यान से दे, देख लीजिएगा, T dot me slash Amit Kilhor, ठीक है, बिल्कुल एग्जैक्टली यही है, इसके आगे पीछे कुछ नहीं लगा हुआ है। बियॉन्ड दैट अगर आपको मेरे साथ सोशल मीडिया पे भी कनेक्ट होना हो तो प्लीज डेफिनेटली कनेक्ट कीजिएगा। I like to hear from you. आपने रिसेंटली बड़ी सारी सी न्यूज सुनी होंगी, पढ़ी भी होंगी, और अगर नहीं पढ़ी है तो मैं आपको कुछ सारे स्निपेट्स भी दिखा देता हूं। Japan pushes back against UK plan to invite India others to G seven meeting. इसका मतलब यह है कि इंडिया के साथ साथ साउथ कोरिया और ऑस्ट्रेलिया को भी यूनाइटेड किंगडम ने G7 में इनवाइट किया है, जिसपे जापान पुश बैक कर रहा है, थोड़ी नाखुशी जाहिर कर रहा है। boris johnson जो कि यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर है, invites PM Narendra Modi to UK for G seven summit in June. यानी G7 का जो समिट है वो जून में हो रहा है, बेसिकली 11 जून से स्टार्ट हो रहा है, तीन दिन का समिट है। Japan pushes back, Johnson triggers G seven fear of rival alliance to counter China. चलिए एक बार देखते हैं डिटेल में बात क्या है क्या नहीं है। देखिए, जो ग्रुप ऑफ सेवन है वो एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स, सात जो विश्व की सबसे बड़ी इकॉनमीज हैं वो आती हैं। इंटरनेशनल समिट पे वो रेगुलरली एनुअली मिलते हैं एक दूसरे से और इकोनॉमी से रिलेटेड या कुछ मेजर डिसीजंस लिए जाते हैं, क्योंकि ये विश्व की सबसे पावरफुल इकोनॉमी है। अगर ये सातों मिल जाएं तो बेसिकली वर्ल्ड की 55% जीडीपी इन सातों देशों से आती है। इन सब के जो गवर्नमेंट के जो हेड होते हैं, यानी कि जो प्राइम मिनिस्टर है या प्रेसिडेंट है, और जो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ यूरोपियन यूनियन है, वो सारे के सारे एनुअली G7 summit पर मिलते हैं। तो वैसे इसका नाम G7 summit है, परंतु याद रखिए कि G7 के साथ प्लस यूरोपियन यूनियन भी इसमें पूरी तरह से पार्टिसिपेट करता है। एक और आपके एग्जाम्स के लिए एमसीक्यू बता देता हूं कि G7 की जो चेयरमैनशिप होती है वो रोटेशन वाइज होती है कि एक साल जापान ले लिया, एक साल यूएसए ले लिया, एक साल यूनाइटेड किंगडम ले लिया, एक साल कनाडा, इस प्रकार से। लेकिन यूरोपियन यूनियन पूरे फुल मेंबर की तरह वहां पर पार्टिसिपेट तो करता है, बस चेयरमैनशिप नहीं लेता है, इसीलिए इसको G8 की बजाय G7 कहा जाता है। अब जो ये G7 ग्रुप था ये एक्चुअली में पहली बार बना था जब West Germany, France, United States, Great Britain और जापान, जो कि ग्रुप ऑफ फाइव कहलाते थे, उनके फाइनेंस मिनिस्टर्स मिले थे 1973 के ऑयल क्राइसिस के बाद। एक बार ये बता देता हूं इसका बैकग्राउंड। 1973 ऑयल क्राइसिस, 1973 में क्या हुआ था कि इजराइल की एक वॉर चल रही थी जिसको योम किपुर वॉर कहा जाता है। Yom Kippur, Arab Israeli war. Israel जो कंट्री है वो अरब नेशंस के बीच में है और उसकी इजिप्ट के साथ और लिबिया के साथ एक लड़ाई चल रही थी, लेबनान के साथ एक लड़ाई चल रही थी जिसको योम किपुर वॉर कहा जाता है। तो ऐसे में जो जो देश इजराइल को सपोर्ट कर रहे थे, यानी कि United States of America, Canada, Germany, France, और जो देश अरब कंट्रीज को सपोर्ट कर रहे थे, यानी कि जैसे कि सऊदी अरेबिया हो गया या फिर इराक हो गया, कुवैत हो गया, ईरान हो गया, ये सारे के सारे जो देश थे वो बेसिकली अरब देश हैं, बट ये ऑयल प्रोड्यूसिंग देश भी हैं। तो इन्होंने एक ऑयल एम्बार्गो लगा दिया इंटरनेशनल उन देशों के अगेंस्ट जो कि इजराइल को सपोर्ट कर रहे थे इस योम किपुर वॉर में, और उसको कहा जाता है oil crisis 1973। Within one to two months जो ऑयल के प्राइसेस थे वो चार गुना हो गए। तीन डॉलर बैरल का क्रूड ऑयल हुआ करता था, आजकल ये इस समय 40 से 50 डॉलर का है, कभी ये 2012 में 120 डॉलर तक का भी पहुंच गया था। अभी उस समय 1973 में तीन डॉलर का हुआ करता था। और उनके जो ऑयल प्रोड्यूसिंग अरब कंट्रीज थे, इन सब के बैन लगाने पे, एम्बार्गो लगाने की वजह से विद इन वन मंथ इसका जो प्राइस है वो 12 डॉलर हो गया था। तो आज के हिसाब से तो 12 डॉलर नहीं है, परंतु सोचिए कि अचानक से पेट्रोल नब्बे रुपए की बजाय चार गुना महंगा हो जाए, चार सौ रुपए की लीटर पेट्रोल हो जाएगा, तो एक तो बहुत बड़ा शॉक आएगा। तो उस ऑयल क्राइसिस के बाद बेसिकली ये कंट्रीज मिली, फाइनेंस मिनिस्टर, इससे निपटने के लिए कि आगे कैसे किया जाए। तब फाइनली जाके जब 1975 में ये मिले तो एक ग्रुप बनकर सा, सामने आया जिसको अब ग्रुप ऑफ सेवन कहा जाता है, जी ऑफ सेवन, जिसके अंदर विश्व की सबसे बड़ी सात इकोनॉमीज मिलके बातचीत करती हैं और कुछ नेगोशिएशन करती हैं। समिट जो है एनुअली हेल्ड होते हैं, hosted on rotation basis by a group member. तो हर साल कभी कनाडा हो गया, कभी एक बार यूनाइटेड स्टेट्स हो गया, और इस साल जो बारी है वो है यूनाइटेड किंगडम की, यानी कि यूके की बारी है, boris johnson. इसके साथ साथ यूरोपियन यूनियन भी इसके साथ एक एसोसिएटेड है। कई बार वो eighth member of G seven count किया जाता है। सारे राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं जो कि फुल मेंबर्स के पास होते हैं, बस वो कभी ना चेयरमैन नहीं बनता है। तो क्योंकि यूरोपियन यूनियन तो टोटल 27 देशों का एक गुट है, 27 देशों का एक ग्रुप है, 27 देश का, आ, तो वो उसको अब वो कहां पे होल्ड करेगा, तो पर्टिकुलर किसी कंट्री पे होल्ड नहीं कर सकता, जो जी सेवन में मेंबर ही नहीं है वो कैसे होल्ड करेंगे, ठीक है। इसीलिए इसलिए उसको सब राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई हैं, परंतु चेयरमैनशिप नहीं मिलती है। हमारी स्क्रीन पर जो इस समय जो पीछे ब्लू कलर का जो फ्लैग दिया दिख रहा है आपको, ये यूरोपियन यूनियन का झंडा है। बेसिकली इसमें टोटल 12 स्टार्स है। अब ये सवाल मेरे भी दिमाग में उठा था कि जब देश, जो, सॉरी, जो टोटल देश यूरोपियन यूनियन में है वो 27 हैं, तो उनके झंडे में जो स्टार्स हैं वो 12 क्यों हैं?
वेल, हर चीज़ पे कोई लॉजिक नहीं होता, इसका कोई रीज़न नहीं है, बट शायद इनको सिमेट्री के हिसाब से, शायद क्लॉक के हिसाब से एक दो बारह के बारह स्टार बना दिए उन्होंने, जैसे क्लॉक का फेस होता है। ठीक है, चलिए बात करते हैं। अच्छा ये देखिए, European Union is sometime considered as an eighth member. यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट ट्रिविया मैं आपको बता देता हूं कि जो जी सेवन मेंबर थे उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में रशिया को ऐड कर लिया था, तो वो टोटल कहलाए जाते थे जी एट। तो उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद जी सेवन एग्जिस्ट नहीं करता था और वो जी एट मेंबर्स हो गए थे। और जी एट मेंबर्स होने के बाद दो हज़ार चौदह में रशिया को वापस यहां से निकाल, निकाल दिया गया इस ग्रुप से, क्योंकि रशिया ने यूक्रेन में जो क्रीमिया नाम का जो देश है उसको एनेक्स कर लिया था। क्रीमिया आप पढ़िएगा इसके बारे में, वरना अगर आप बत-, आपको ज़रूरत हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, हम इसकी एक बार डिटेल डिस्कशन भी करेंगे कि दो हज़ार चौदह में क्रीमिया का एनेक्सेशन किस प्रकार से रशिया के ऊपर इंटरनेशनल सैंक्शंस लगवा के गया है। तो दो हज़ार चौदह में जी एट ग्रुप से उसे निकाल दिया गया था और उसके बाद से दो हज़ार चौदह के बाद इस ग्रुप को जी सेवन कहा जाता है। अब यहां पे इंटरेस्टिंग बात एक नोटिस कर लीजिए कि रशिया और चाइना जो कि वर्ल्ड की अगेन वो भी टॉप टेन इकॉनमीज में आते हैं। इंडीड चाइना तो ए, कई सारी इकॉनमी से बड़ा है, जी सेवन में भी जो इकॉनमीज है उनसे बड़ा है चाइना, इस समय सेकंड नंबर पे वर्ल्ड की इकॉनमी है। लेकिन जी सेवन में चाइना मेंबर नहीं है बल्कि जापान है। अगर देखेंगे तो पूरे के पूरे एशिया में से सिर्फ जापान इसका मेंबर है। चलिए बात करते हैं पूरा का पूरा मुद्दा क्या है, क्योंकि आप बैकग्राउंड समझ चुके हैं। तो प्राइम मिनिस्टर boris johnson ने इस साल जी सेवन में साउथ कोरिया, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया तीन कंट्रीज को इनवाइट किया है। ठीक है, यूजुअली ये स्टैंडर्ड प्रैक्टिस होती है, कोई भी इंटरनेशनल ग्रुप होता है तो कहीं ना कहीं गेस्ट्स को, ऑब्जर्वर्स को बुलाता ही है। लेकिन इस बार क्या है कि ऐसा माना जा रहा है कि जो ये तीन कंट्रीज जो बुलाए गए हैं, साउथ कोरिया, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, ये थोड़ा डीपर इंटरेक्शन करेंगे जी सेवन ग्रुप के साथ, यानी कि थोड़ा और ज्यादा पार्टिसिपेट करेंगे। वरना जनरली जो पुराने और एनुअल समिट्स थे उसमें भी हम गेस्ट के रूप में जाते थे, परंतु जो उनकी डे टू डे नेगोशिएशंस होती थी उसमें हमारा कोई खास पार्टिसिपेशन नहीं होता था, हम बस ऑब्जर्वेशन के तौर पर जाते थे। अब लेकिन ये पार्टिसिपेशन इस साल ज्यादा डीपर हो सकती है। इस बात पर जापान ने इस बात पर यह कंसर्न रेज कर दिया कि इसके करने से देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि हम ये तीन देशों को इनवाइट करें और ये तीनों मिलके साथ जी सेवन के साथ एक ज्वाइंट चार्टर साइन कर दे, तो कहीं यूके का ये प्लान तो नहीं कि जी सेवन ग्रुप को जी टेन कर दिया जाए, ऐसी वाली। तो इससे जापान के दिमाग में दो स्केप्टिसिज्म उठते हैं। पहले तो ये कि अगर ये जो इंस्टीट्यूशनलाइज हो रही है जी सेवन की दूसरे देशों के साथ रिलेशनशिप, ये इस समय समय नहीं है, अभी नहीं करनी चाहिए। दो हज़ार बीस का काफी डिफिकल्ट ईयर था, अभी इस समय जी सेवन को वापस रीबिल्ड, रीबिल्ड करने का समय है, ना कि उसके दूसरे देशों के साथ जो रिलेशनशिप है उसको इंस्टीट्यूशनलाइज करने के लिए। ये तो पहले जापान का कंसर्न हो गया। दूसरा ये भी कंसर्न है कि कहीं ये एंटी चाइना फ्रंट ना बन जाए। ऐसा पिछले साल भी हुआ था जब Donald Trump United States of America के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने उस समय भी जी सेवन को एक्सपेंड करने का आइडिया दिया था। बल्कि वो तो कह रहे थे कि भी रशिया को भी इन्वाइट कर लो, ऑस्ट्रेलिया को भी, साउथ कोरिया को भी, इंडिया को भी बेसिकली एक्सपेंड कर लेना चाहिए, क्योंकि ट्रंप का प्लान था इसको एक्चुअली में एक एंटी चाइना फ्रंट बनाने का, जो कि जापान को लगता है कि बेसिकली सही नहीं होगा। अभी जो नए राष्ट्रपति हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के, जो बिडेन, उन्होंने बेसिकली कुछ अपना आइडिया नहीं दिया है कि वो इस इशू पर कहां पर स्टैंड करते हैं कि बेसिकली एक नया एंटी फ्रंट बनाया जाए चाइना के अगेंस्ट। लेकिन जापान के दो दो मुद्दे जो हैं, जो दो कंसर्न है, सबसे पहले तो वो साउथ कोरिया की पार्टिसिपेशन पर। अब साउथ कोरिया क्या था कि 1910 से लेकर 1945 तक जापान के कॉलोनियल रूल के तहत था, तो उसकी वजह से अभी मॉडर्न टाइम्स में दोनों के बीच में नई तरीके की टेंशन आ रही हैं पुराने वाली। अब और साथ ही साथ यह भी बात है कि जापान कोशिश कर रहा है कि यहां पर सिर्फ खुद अकेला एक ही एशियन कंट्री बना रहे। अगर साउथ कोरिया होगा, इंडिया हो गया, तो उसका एक प्रिविलेज स्टेटस है जो कि वो हो सकता है कि वो खो दे। सो कहीं ना कहीं उसके दिल में ये भी मानने की बात है कि भाई ऐसा एक्सक्लूसिव ग्रुप है जहां पे सिर्फ मैं ही एक पूरे के पूरे एशिया का रिप्रेजेंटेटिव हो, तो उस चीज को कंटिन्यू क्यों ना किया जाए, इस प्रिविलेज स्टेटस को कम क्यों किया जाए। एशिया की तरफ से अकेला एक रिप्रेजेंटेटिव होने से उसको कुछ पावर प्रोवाइड हो जाती है एशिया के रिप्रेजेंटेटिव होने के तौर पर। तो ये जो दो तीन कंसर्न है उसकी वजह से जापान ने, जो यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर ने इंडिया, साउथ कोरिया और ऑस्ट्रेलिया की जो डीपर एंगेजमेंट प्रपोज की है इस बार के G7 summit पर, उसके अगेंस्ट थोड़ा सा आशंका जताई है या थोड़ी नाखुशी जताई है। हावेवर फॉर नाउ याद रखिएगा कि अभी कंटिन्यू है। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी उस समय इन्वाइटेड हैं जी सेवन पे, ग्यारह जून को जी सेवन का समिट होगा इस बार कॉर्नवॉल नाम की जगह पर, यूके में है कॉर्नवॉल, वहां पर यह समिट हो रहा है। ठीक है, ये वाली बात है। और ये भी जरूरत है कि इसको कहीं एंटी चाइना फ्रंट ना बन जाए। ठीक है, अगर आपको इनके लिए Current Affairs के लिए, exam की प्रिपरेशन के लिए आपको पीडीएफ चाहिए, या फिर अगर आप मुझसे बात भी करना चाहते हो तो प्लीज आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। एंड कुछ फेक टेलीग्राम ग्रुप्स भी हैं, अगर हो, अगर गलती से ज्वाइन कर लिया हो तो उसे छोड़ के वापस एक बार चेक कर लीजिए कि जो टेलीग्राम का एड्रेस है वो t dot me slash Amit Kilor है। You can report them as a fake also. You can also connect with me on social media to have a conversation related to the current affairs or the video series or the educational series which we are bringing to you. And in case उसके बावजूद भी आपके दिमाग में पर्टिकुलर Current Affairs से रिलेटेड, जैसे कि जी सेवन और जापान और इंडिया के रिलेशन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो, तो इस यूट्यूब वीडियो के नीचे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। I personally read them and try to answer them as soon as possible. Have a nice day students, bye.